गुट मॉनिंग एवरिवन और सुबह सुबह देखिए मैं ले आई हूँ कुछ बरतन उठाकर फ्रिज में से जिसमें एक में है लेक्टोवर खिच्डी तो ये लेक्टोवर खिच्डी है रात में बनाई थी बच गई थी तो इसी के फराठे में बनाऊंगी और यहां पे है दाल और राइस भीगे हुए तो एक्चली ये ना रात में मैंने भीगोए थे दो तिन घंटे भीग चुके थे उसके बाद मुझे लगा कि दाल में क्या पता स्मेल आ जाए गर्मी की वज़े से इसलिए मैंने फ्रिज में रखती थी अब बाहर निकाल दी है दस ग्यारा ब जाता है न कि पता ही नहीं चलता है क्या करें क्या नहीं करें समझ में नहीं आता रात से ही टेंशन हो जाती है कि बच्चों के टिफिन में क्या दें रोज रोज नया उनको क्या दें कि वो आराम से खा भी ले और हमें भी ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े तो यही जद्दो थोड़ा सा इसका आटा जो है उसमें क्योंकि खिचडी जो है आटा बनने के बाद ना काफी पानी छोड़ती है तो जब भी आप कभी खिचडी का आटा लगा रहे हो तो उसको थोड़ा टाइट ही रखना क्योंकि फिर बाद में वो अपने आप ही थोड़ा धीला होता जाता तो विस सूखा अटा हम ले लेंगे साइड में और फिर बनाएंगे इसकी छोटी-छोटी पूरियां तो यहां पर देखो मैं पराठे बनाना वैसे ज्यादा एजी रहता है पूरियों से पूरी बनाने में कभी फूलती हैं कभी नहीं फूलती क्योंकि इसमें जो राइस है द मिक्सी में डालके पीस लो और फिर उसमें आटा बनाओ तो उससे न आपकी जो पूरियां है वो बहुत ही अच्छी बनेंगी और फिर उसको फ्राइ करो तो काफी अच्छी वो निकल कर आती है बट अभी मेरे बास इतना टाइम था नहीं कि मैं उसको पीसने भी बैठ जो कि सिर्फ बच्चों के लिए मैं पूरियां बनाने वाली हूँ बाके सब के लिए तो पराठे यहां पर बनेंगे तो इसलिए सिर्फ उतना ही मैंने बनाया है तो इसलिए मैंने ज्यादा बहनत की नहीं है तो देगो कड़ाई जो है वो भी मैंने छोटी सी जो बच्चो बनाके बैठोंगे कि कल भी यही दू वो बोल रहा था नहीं मम्मा आप तो यही देना मुझे ठीक कर देखेंगे और इस तरह किसे उसको थोड़ा सा इसे उल्लो बना दिया मैंने और बस देखिए बतो बतों में पूरियां जो है वो बन गई कुछ फूली कुछ नहीं फूली बच्चों को काफी टेस्टी लगी तो थोड़ा सा यहां पर सालसा कैचप दिया और यह देखो यह दोनों भी आ गई हैं दूथ पी ने तो अभी बस सारे जो नीचे के काम है मेरे वो मैं खतम करके आई और नहाने के यहां पर तयारी करने लग गई अलमारी में देखा समझ में नहीं आ रहा था क्या पहनू रोज यहीं टेंशन हो जाती है न क्या पहने क्या नहीं पहने फिर जैसे तैसे यह ड्रेस मैंने निकाली और फिर जल्दी से फटाफट से फिर नहा कर आई और चलिए फटाफट से अब रेडी होते हैं एक्चुली बहुत ज़्यादा तो देखो मैं करने ही पाती हूँ डेली तो कोई मेकप वेकप मैं कुछ नहीं करती हूँ लिपस्टिक भी नहीं लगाती हैं कभी कभी मैं मन किया तो लिप बाम लगा लेती हूँ कभी मैं लिपस्टिक भी घर पे लगाती नहीं हूँ इतना क्योंकि लिपस्टिक लगाने के बाद मुझे किचिन में काम नहीं होता है फिर तो ऐसे हो जाता है कि भई मैं तो आज लड़ी हूँ, आज मुझसे काम नहीं होने वाला है, तो इसलिए थोड़ा ऐसे लिबाम कभी लगा लिया, कभी नहीं लगाया, गर्मियों के मौसम में तो वैसे भी मुझसे नहीं होता है, क्योंकि फिर मेरे चेहरे पे, क्योंकि म बनाने का मन कर रहा था, तो सुचाए कि आपके साथ साथ रेडी तो होई रही हूँ चोटी भी बना लेते हैं, तो थोड़ा वीडियो में भी आजाएगा भी, किस तरीके से मैं रेडी होती हूँ, हलांकि इतना ज़्यादा मैं रेडी होती नहीं हूँ, देखो कि ये कभी-कभी होता है, ये चोटी, तो आप अगर मेरे व्लॉग्स देखते हो ना, तो आपने देखा यह ओखा, मैं इसे जूड़ा बांध के रखती हूँ तो आज तो प्रोपर भी या, एक्दम-एक्दम तयार होकर, कहां जाना है, पता नहीं ये कुर्ता मैंने डाला ना, थोड़ा ऐसे मतलब एक ही बार, दो बार ही डाला है मतलब एक बार उस दिन हम लोग बाहर गए थे अपने मेरे शोट वीडियो देखे होंगे, तो उसमें था और एक बार अप पहना है, तो अन्वी जैसे स्कूल से आई, तो उसने पूछा, ममा कहां गए थे अब क्यों नया कुर्ता पहना है, और यहां कि देखो पापा जी भी बिल्यों के साथ मज़े ले रहे हैं और इन दोनों को इसके नीचे ढाल दिया उन्होंने, तो कैसे चूट कर भागी है और यहां भे ममी जी ने करेले बना दिये थे जब तक मैं रेडी होकर आई नीचे और करेले फटा फट बन गए थे अब क्या है ना कि माता की आज धोग देनी थी तो इसलिए जल्दी से ये जो करेले हैं वो तो मैं निकाल दूगी और फिर बनाएंगे हम हलबा, तो फटा फट से जो कडाई में से करेले हैं वो निकाल दिये जाएंगे और फिर कडाई रख देंगे हम धोने के लिए डेली डेली वही काम वही चीजें तो एकदम ऐसे कभी-कभी तो न, ऐसे लगता है कि यार, कितना बोरिंग सा है, पर कभी-कभी लगता है कि अच्छा है, मतलब काफी दिन हो जाते है न, अगर बीच में कुछ डिस्टरबेंस आ जाता है, या बीच में कुछ भी ऐसे रूटीन चेंज हो जाता है ना थोड़ा सा भी तब यार असे लगता है कि यार पुराने दिन मतलब जो अपनी नॉर्मल लाइफ है वो ही वापस आ जाए तो ठीक है क्योंकि यह रूटीन सा बना रहता है ना तो हमको भी उस रूटीन की आदत हो जाती है तो हम भी ऐसे यूजड हो जा आटे का हलवा एक्चली मैं सूजी एंड आटा दोनों मिक्स करके बनाती हूं जब भी माता की दोग देते हैं कभी कभी सिर्फ सूजी का भी बना लेती हूं बट आज ना सूजी खतम हो गए थी मेरे पास तो इसलिए सिर्फ आटे का ही मैं बनाने वाली हूं यहां पे और घी देखो थोड़ा कम लग रहा है तो इसमें मैं थोड़ा और घी एड कर लूँगी और अच्छे से ना सिकाई कर लेंगे आटे की और फिर हमारा जो हलवा है वो रेडी होगा किस तरीके से होगा वो तो अभी आपको धीरी-धीरे पता चल जाएगा बट काफी टेस्टी स हलवा बनकर रेडी होता है ऐसे तो हर अश्टमी कोल हर अश्टमी मतलब जो I think कृष्ण पक्षकी होती है चांदनी आठे बोलते हैं हम लोग उसको एक अंधेरे की आती है शुकल पक्षकी और कृष्ण पक्षकी तो कृष्ण पक्षकी अश्टमी को शायद देते हैं हम लो जो रोष्णी वाली होती है चांदनी आठे होती है उसको हम लोग ऐसे माता की धोग देते हैं तो बस हलवा जो है वो आप देख सकते हो अच्छे से भुनाई इसकी हो रही है घी मैंने और एड़ किया है इसमें आठे के हलवे में थोड़ा सा घी ना प्रोपर चाहिए होता है तो जैसे ही हमारा जो आटा है वो भुन जाएगा हम इसमें एड़ कर देंगे यह पानी काफी लोग ना ऐसे चीनी को पानी में घोल कर लें चीनी की चाशनी बनाके उसमें थोड़ा सा दूद डालके वो भी एड़ करते हैं बट हम लोग बस इसी तरीके से बढ़ते हैं तो वही आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ तो बस फटा फट से इसको चला देंगे दर्वाइस गांठे पड़ जाएंगे इसके अंदर और बस ऐसी चला चला के हम लोग इसको रेडी कर लेंगे और यह देखिए हमारा जो हलवा है वो काफी हद तक अच्छा सा हो गया है इसमें मैंने डाल दी चीनी और चीनी को भी अच्छे से मिक्स किया जाएगा चीनी भी पानी छोड़ेगी अपना तो और यह थोड़ा सा लिक्विडी बनेगा और फिर वापस इसको उसी तरीके से लाया जाएगा और यह हमारा हल्वा जो है एकदम टेस्टी सा रेडी हो ग और अभी यह जो पत्थर में हो रही है इस पे ही हम जोत लेंगे माता की और दिया भी धोकर रख दिया है और अभी हम गैस पे चड़ा देंगे यह उपला इसको क्या बोलते हो आप गोबर का होता है यह और इस पे ही माता की धोक दी जाती है तो सब रोली चावल सब हम तया कर लेंगे उसके बाद यहां पर मैं बना लूँगी इस तरीके से बती माता की जोत लेने के लिए और इसी तरीके से हमेशां यह प्रोसेस होती है तो हम मैं बहुत ज्यादा मतलब यूस्टू हो गई हो इस चीज की और देखिए मेरी थाली जो है वो भी सज गई है धोग देन में जब भी ऐसे सफाई हो जाती है किचिन की दिवाली पे होली पे ज्यादा मतलब दिवारे वारे रगड़के धो देते हैं तब तो थोड़ा सा हलकी हो जाती है लेकिन फिर हम वापस धोग देते हैं तो वापस बना लेते हैं और फिर यहां इनके आगे ही यह पत्थर जो सारी चीज़ें बट फिर से मुझे लगा कि चलो काफी दिन हो गए हैं आप लोगों के साथ मैंने शेयर नहीं किया था तो इस बार फिर शेयर किया और उसके बाद सबने खाना खाया और यहां पर मैं बरतंद होने लग गई थी और मेरा ये जो नया तब लिया है न क्या बोलत है इतने सारे बरतन इसमें आ जाते हैं और एक जगह टिके रहते हैं मतलब इदर उदर फैलाने नहीं पड़ते हैं और शाम तक भी स्वें पढ़े रहे हैं तो भी इतना फैली हुई नहीं रख लगती है किचिन और फिर इसको मैं निकाल के यहां से ही मैं वापस अपनी इसकी तरफ जाता था बट अब ना पूरा नीचे सिंक में आ जाता है तो वो एक मेरे लिए बहुत ही जादा खुशी की बात है कि मुझे फाइनली यह मिल गया और मैं काफी खुश हूँ इस चीज़ से और यह देखो हमारा जो दाल चावल है वो भी कुछ इस तरीके से हो है अच्छे से भीग चुका है तो इसका जो पानी है वो हम निकाल देंगे और फिर इनको पीसेंगे तो यह लीजे पानी इसका पूरा मैंने निकाल दिया पहले का जो भी भीगा हुआ था और बाकी जैसे ज़रूरत लगीगी तो फ्रेश पानी में डाल कर फिर इसको तो दोनों को ही वाश करके मैं नियूस पेपर भी सुखा दूँगे ना तो यह सूख जाएंगे आराम से अच्छे से तो मैं फिर इनको फ्रीज में रख सकती हूं तो इस तरीके से ना धोकर रखने से एक तो भिंडी कभी भी बनाओ फिर ज्यादा टाइम नहीं लगता है दर फिर मैंने इसको फ्रीज में रखा क्योंकि मैं बच्चों के लिए सुबह में बनाने वाली थी डोसा रात का मैंने पहले तो रात का सूचा था बट बैटर जो था वो कम ही था मेरे पास लेकिन फिर मैं मुझे लगा कि यार बच्चों के टिफिन के लिए मुझे ज्यादा चाहिए होती है कि बनाने के लिए कि क्या बनाओ क्या बनाओ तो उस चक्कर में फिर मैंने सूबह के लिए इसको फ्रीज में रख दिया और बहुत ही टेस्टी से डोसे मैंने बनाए और ये देखो बहुत ही जादा ये अच्छे से पिस गया है एना एकदम अच्छी कंसिस् तो यहाँ पर देखो मेरा खाना आ गया है करेले की सबजी और मिर्ची है और साथ में ही चटनी है और जो खिचरी के पराठे मैं बनाये थे वो हैं तो यह लेजिए अभी लंच कर लिया जाए तो लंच में बहुत ही टेस्टी से ये खिच्टी के पराठे मुझे लगे और काफी इंजोई किया मैंने इनको अब चलते हैं कपड़ी सुखाने के लिए तो आप देख सकते हो वाइट वाइट ड्रेस बच्चों की धोई थी तो उनको भी सुखाना बहुत ज़रूरी था दरवेज कलर लग जाता है दूसरे कपड़ों के तो मैं क्या करती हूँ बागी सारे कपड़े तो बाल्टे में डाल देती हूँ और जो वाइट वाले होते हैं वो नल पे टांग देती हूँ की अलग रहें तो कलर ना लगया दरवेज मैं तो इतनी ज़्यादा बुरी होना सच में कपड़े धोने में मैं तो जात बहुत ही मतलब इतने वाइट शर्ट वाइट टी शिट मैंने बच्चों की बिगाड़ी हैं कलर लगा लगा के बट ये स्कूल यूनिफॉर्म पता न अपनी एडिटिंग के लिए और देखो आलस आ रहा है नेंदा रही है बट काम तो काम है करना पड़ता है वैसे भी बच्चे स्कूल से आएंगे तब तक थोड़ा काम मुझे कर लेना है अपना वैसे भी मैं लेट हो चुकी हूँ तो बस फिर काम किया और बच्चे आए उ और सारे काम खतम किये इस तरीके से यही चला हमारा पूरा दिन और इसी में लगे रहे तो देखो अरनव को मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ उसको पता नहीं था मैं शूट कर रही हूँ तो वो एकदम से उसने देखा कि मैं शूट कर रही हूँ तो वो हसी आगे उसको त सवरा था फिर शाम को हम लोग टेलर के गए थे जो हम ब्लाउस से लाते हैं वही पर बुटीक गए थे तो देदी को अपना ब्लाउस देना था तो वही हमने ब्लाउस का नाप दिया और फिर घर आ गए और ये बैटर आप देख सकते हो काफी अच्छा फर्मेंट हो चुका है लेकिन फिर इसको अब भी फ्रीज में ही रखना पड़ेगा मैं अभी बनाने वाले नहीं हूँ इसको क्योंकि कुछ हो और ही बनाएंगे अब नहीं होगा और फिर थोड़ा सा घूमने के बाद मैंने पिया ये नीमू पानी जिसमें गरम पानी मैंने किया है गरम पानी याड़ी करके पी रही हूँ ताकि थोड़ा सा तोकसिंस जो हैं वो बाहर निकले और अपने बोड़ी को मैं डेटोक्स कर पाऊं तो बस ये पीने के बाद फिर डिनर बनाया, सबने डिनर किया और डिनर में मुझे याद भी नहीं, actually मैंने क्या बनाया था क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा पुराना है 24 अगुस्त का है तो फिर रात में पढ़ी मैंने अपनी बुक और फिर सो गई I hope आपको मेरा ये डि विद मी पसंद आया हो अगर आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना, शेर करना और मेरे चैनल को जरूर जरूर से सब्सक्राइब करना ताकि ऐसे वीडियोज आपको मिलती रहें, बाई बाई